नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RKCLASSESS में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग बीपीएससी मेंस का टॉपिक नंबर 54 करने वाले हैं। जी हाँ, 54। इससे पहले हम लोगों ने कुल 53 टॉपिक को कवर कर लिया है और आप सभी ने उसे काफ़ी सराहा है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसे आप जाकर प्लेलिस्ट में, बीपीएससी मेंस की प्लेलिस्ट में ज़रूर देखें। काफ़ी शानदार तरीके से उन्हें लिखा गया है। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं। इसके अलावा जो 66 बीपीएससी पीटी का टेस्ट देना चाहते हैं वो कमेंट जरूर करें, क्योंकि अच्छे रिस्पांस आने के बाद ही टेस्ट को अपलोड किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। तो दोस्तों हमारा टॉपिक है भारत की नाभिकीय नीति, न्यूक्लियर पॉलिसी ऑफ इंडिया। इसके बारे में कुछ पॉइंट जानेंगे और ये आपके लिए काफ़ी लाभदायक होगा। तो देखते हैं इसमें क्या कहता है। देखिए, कहता है कि भारत ने स्पष्ट रूप से नाभिकीय नीति की घोषणा की है। हालांकि भारत परमाणु अप्रसार संधि एनपीटी पर भारत ने हस्ताक्षर नहीं किया है। इसके बावजूद भी भारत वर्तमान में परमाणु शक्ति संपन्न देश है, जिसकी घोषणा भारत ने 11 मई एवं 13 मई उन्नीस सौ अंठानवे को किए गए परमाणु परीक्षण के बाद किया था। इस परिप्रेक्ष्य में भारत की नाभिकीय नीति अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिनमें निम्नलिखित बातों पर बल दिया गया है। तो भारत की जो नाभिकीय नीति है उसमें जो है किन बातों पर जोर दिया गया है, इसे पॉइंट वाइज देखते हैं। कहता है कि भारत ने नाभिकीय नीति, भारत में जो है नाभिकीय नीति का मुख्य उद्देश्य है शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक विधियों द्वारा आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, वैज्ञानिक और तकनीकी विकास करना। तो इसका जो उद्देश्य है, हम लोगों ने क्या देखा, जैसे कुछ देश हैं जिनका उद्देश्य है केवल जो है युद्ध करना या युद्ध के लिए प्रेरित करना, तो हमारा उद्देश्य क्या है, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, वैज्ञानिक और तकनीकी विकास करना। इसके अलावा अगर आगे बात किया जाए तो कहता है इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए भारत द्वारा स्थिरता के संभावित जोखिम के विरुद्ध शांति और सुरक्षा के लिए प्रयास किए जाएंगे। पॉइंट नंबर तीसरा है कि भारत द्वारा वैश्विक स्तर पर निशस्त्रीकरण का अनुपालन नहीं होने पर भारत जो है नाभिकीय निवारण क्षमता बनाए रखने का प्रयास करेगा। और भी कई सारे महत्वपूर्ण नाभिकीय नीति के महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं, इन्हें भी जानते हैं।
आगे के उद्देश्य की बात की जाए तो इसमें कहता है कि भारतीय परमाणु कार्यक्रम का लक्ष्य अन्य देशों द्वारा परमाणु हथियारों के संभावित प्रयोग को रोकना है। भारत अपनी शांति और स्थिरता के लिए किसी प्रकार के खतरे से निपटने के लिए भी तैयार रहता है और हमेशा रहेगा। इसके अलावा भारत प्रभावपूर्ण निगरानी और पूर्व चेतावनी की क्षमताओं को बरकरार रखेगा। अगले पॉइंट की बात की जाए तो इसमें कहता है कि जब तक अन्य देश द्वारा भारत पर भारत पर जो है परमाणु हथियारों का प्रयोग नहीं किया जाएगा, तब तक जो है भारत देश विशेष के प्रति परमाणु हथियारों का प्रयोग नहीं करेगा। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि परमाणु निवारण संबंधी भारतीय सिद्धांत विश्वसनीय, प्रभावशाली तथा दृढ़ बने रहेंगे। भारत नाभिकीय सुरक्षा पर विशेष बल देगा। भारत अपनी गुप्तचर प्रणाली को सुदृढ़ भी करेगा, बनाएगा, उसे सुदृढ़ बनाएगा, मजबूत करेगा। भारत दोहरी सक्षम वितरण प्रणाली को भी सक्षम बनाएगा। ये सारे महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं। इसके अलावा देखा जाए तो भारत तकनीकी उन्नति को बनाए रखने के लिए उन्नत अनुसंधानों पर भी बल देगा। हथियारों को नियंत्रित करने के उपाय को राष्ट्रीय सुरक्षा नीति का अंग बनाएगा। तो ये सारे महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं। अब जानते हैं परमाणु ऊर्जा का कुछ कुप्रभाव होता है, यह भी जरूरी है। इसमें देखिए, परमाणु ऊर्जा के विध्वंसक उपयोग से उत्पन्न ऊर्जा मानव एवं जीवित कोशिकाओं के लिए व्यापक व्यापक रूप से हानिकारक है। किंतु परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग से उत्पन्न विकिरण भी मानव के साथ साथ अन्य जीवित प्राणियों के लिए हानिकारक हैं। यह हानि जो है मुख्यतः विकिरण की तीव्रता और विकिरण की अवधि पर निर्भर करती है कि वो जो रेडिएशन है इसकी क्या इंटेंसिटी है और ये कितने समय तक रहती है। सामान्यतः विकिरण से होने वाले कुप्रभाव को इस प्रकार से प्रस्तुत किया जा सकता है। जैसे देखें, कहता है कि विकिरण की उच्च मात्रा से कैंसर एवं ल्यूकेमिया जैसे रोगों की संभावना बढ़ जाती है। इसके अलावा परमाणु ऊर्जा के रेडियोधर्मी विकिरण से शरीर के विभिन्न अंगों जैसे लसिका ऊतक, स्नायु तंत्र, प्रजनन तंत्र, वृक्क, बाह्य त्वचा इत्यादि के अत्यधिक प्रभावित होने की संभावना रहती है। तो हमारे शरीर के ये सारे अंग जो हैं इससे प्रभावित होते हैं। इसके अलावा बात किया जाए तो परमाणु ऊर्जा केंद्रों में काम करने वाले कर्मचारियों का रेडियोधर्मी विकिरण से जीन उत्परिवर्तित हो सकता है और इसका प्रभाव क्या होगा, उनके बच्चों में अनुवांशिक प्रभाव उत्पन्न होगा।
वहीं आगे इसमें कहता है कि रेडियोधर्मी विकिरण की उच्च मात्रा से ऐसे जख्म पैदा हो सकते हैं जो ठीक नहीं हो सकते और इस कारण मनुष्यों की जान भी जा सकती है। परमाणु रिएक्टरों से निकलने वाला अपशिष्ट रेडियोधर्मी पदार्थ जो है पर्यावरण सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा पैदा कर सकता है। अब जानते हैं परमाणु विकिरण से सुरक्षा के कुछ उपाय। तो इसमें देखेंगे परमाणु विकिरण मनुष्य के लिए अत्यंत घातक होता है। इस कारण से परमाणु विकिरण से सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण उपाय किए जा सकते हैं। अब हम लोग जानेंगे परमाणु विकिरण से सुरक्षा किस प्रकार से किया जा सकता है। कहता है कि वस्तुतः परमाणु विकिरण से सबसे अधिक प्रभावित होने की संभावना परमाणु ऊर्जा केंद्रों में कार्य करने वाले कर्मचारियों को होता है। इन कर्मचारियों को प्राप्त होने वाली विकिरण की मात्रा को निम्नलिखित आधारों पर कम किया जा सकता है। तो उसके लिए कुछ उपाय दिए गए हैं। क्या है ये उपाय जानते हैं। कहता है यदि विकिरण की मात्रा अधिक है और स्रोत शक्तिशाली है तो कर्मचारियों को उसके पास जाने की अवधि कम करके विकिरण के प्रभावों को घटाया जा सकता है, क्योंकि समय एवं विकिरण में प्रत्यक्ष संबंध होता है। इसके अलावा विकिरण स्रोत से दूरी बढ़ने से विकिरण के प्रभाव को भी कम किया जा सकता है। इसलिए ऐसे उपकरणों का विकास किया गया है जिससे दूर, जिसका दूर से ही हम लोग प्रयोग कर सकते हैं। आगे कहता है कि परमाणु विकिरण से बचाने के लिए ऐसे तत्वों जैसे लोहा एवं सीसा से बनी दीवार या कवच का निर्माण कर परमाणु विकिरण को कम किया जा सकता है। इससे प्रकार उपरोक्त परमाणु ऊर्जा केंद्रों में कार्य करने वाले कर्मचारियों को परमाणु विकिरण से सुरक्षित रखने का प्रस्ताव किया जाता है, किंतु आम जनता को परमाणु विकिरण से सुरक्षित रखने के लिए परमाणु कचरे से उन्हें सुरक्षित रखना आवश्यक होता है। इसलिए कचरे का प्रबंधन करना भी अति आवश्यक है ताकि लोग परमाणु कचरे से होने वाले विकिरण से सुरक्षित रह सकें। और परमाणु कचरे से सुरक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित बातों पर जो है ध्यान दिया जा सकता है। तो इसमें कहता है कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ने बोरोसिलिकेट के ऐसे पात्र बनाए हैं जिसमें परमाणु कचरे को बंद कर देने पर उसकी रेडियोधर्मिता जो है ये समाप्त हो जाती है। ध्यान रखें आप। फिर कहता है कि देश में परमाणु ऊर्जा संयंत्रों की सुरक्षा संबंधी निगरानी रखने के लिए तथा विकिरण से बचाव के लिए पर्यावरण विकिरण मॉनिटर केंद्र का एक राष्ट्रीय नेटवर्क स्थापित किया गया है, जिससे देश के भीतर या सीमा पार के परमाणु विद्युत गृहों से आकस्मिक रूप से विकिरण स्रोतों से होने वाला जो उत्सर्जन होता है उसकी जानकारी प्राप्त होती है।
आगे कहता है कि परमाणु ऊर्जा अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के तहत भारत में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड की स्थापना की गई है, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या है? नियामक एवं सुरक्षा कार्यों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाना। फिर कहता है कि तटीय क्षेत्र में सामान्यतः निम्न स्तरीय द्रव्य परमाणु कचरों के तारापुर एवं चेन्नई के निकट समुद्री जल में घोल दिया जाता है। निम्न स्तरीय ठोस परमाणु कचरों को विशेष प्रकार के डिब्बों में सील बंद करके निर्जन भौगोलिक स्थानों पर भूमि के अंदर दबा दिया जाता है। नेक्स्ट है, परमाणु कचरों को शीशों के चूर्ण में सफलतापूर्वक परिवर्तित कर, करने के लिए तकनीक जो है बार्क ने भाभा परमाणु जो है इसने विकसित किया है। आगे कहता है, परमाणु अवशिष्ट की अभिक्रिया, अनुकूलन तथा निपटान प्रणाली देश की विभिन्न परमाणु प्रतिष्ठानों में चलाई जा रही है। सामान्यतः जनता को परमाणु विकिरण से बचाने के लिए परमाणु संयंत्र की स्थापना जो है ये आबादी क्षेत्र से बाहर किया जाता है। तो इस प्रकार से जो है परमाणु विकिरण से होने वाले जो प्रभाव से उनसे बचा जा सकता है। तो इतने महत्वपूर्ण पॉइंट्स हम लोग इसमें लिख सकते हैं। उम्मीद है आपको सारी बातें समझ में आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें। धन्यवाद।